जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी के gskipathshala में। वन लाइनर facts और इन प्रश्नों के जो सीरीज है ये, उसका ये उन्नीसवां है वीडियो, ठीक है, उन्नीसवां दिन है ये, उन्नीसवां वीडियो है, जिसमें आपको बहुत सारे facts मैं वन लाइनर के माध्यम से आपको रिवाइज़ करवाता हूँ, ठीक है, रिवीजन होता है बेसिकली। और बहुत सारे facts ऐसे हैं जो आपको नए भी पता चलेंगे, तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब भी करवाइए आप, ठीक है, ताकि मोटिवेशन मिलता रहे थोड़ा सा, ठीक है। उसमें कुछ आपका पैसा नहीं लगना है, बस आपको सब्सक्राइब का जो बटन है वो दबा देना है, ठीक है। रिवीजन के लिए बेहतरीन है। कोई सा भी आपका एग्जाम जहाँ पर जीएस पूछा जाता है, जहाँ पे सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, वहाँ पे ये सब जगह आपको लाभ पहुँचाएगा। तो इसको रिवीजन करिए, इसको देखिए इसको, ठीक है, और दोस्तों में शेयर भी कीजिए, ठीक है। बहुत छोटा वीडियो रहता है लेकिन बहुत ही मतलब धमाकेदार वीडियो रहता है ये, इसमें आपको बहुत सारी जानकारी मिलती है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म कौन सा होता है? तो अर्थवर्म, ठीक है, केचुआ जिसको बोलते हैं, देखा होगा आप लोगों ने। फिलाटेलिस्ट क्या होता है? तो ये डाक टिकट संग्रह, उसको क्या बोलते हैं? फिलाटेलिस्ट, ठीक है, क्या होता है? डाक टिकट संग्रह। मानव जन, मान, जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? जनांकिकी बोलते हैं उसको, ठीक है, याद रखिएगा। पैलियो वनस्पति के अंतर्गत क्या आता है? तो पादप जीवाश्मों का जो अध्ययन होता है उसको पैलियो वनस्पति को बोलते हैं, ठीक है। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? तो से, सेरीकल्चर, याद रखिएगा, सेरीकल्चर, ठीक है। एनोस्मिया क्या है? तो एनोस, एनोस्मिया क्या कहते हैं? जो घ्राण संवेदना की कमी, यानी कि देखिए जो आपका जो सूंघने की क्षमता होती है ना, वो घ्राण पिंड होता है एक, ठीक है, उसी से आपको सूंघने वाली जो क्षमता है वो आपकी मतलब उसी से होती है, घ्राण पिंड बोलते हैं उसको। तो एनोस्मिया क्या है? वो उसमें कुछ कमी आ जाती है, आपको पता ही नहीं चलता कि सुगंध मतलब इसमें सुगंध है या दुर्गंध है, तो उसी को ये एनोस्मिया कहते हैं, ठीक है, यानी कि उसमें कुछ समस्या आ जाती है, कुछ कमी आ जाती है। अस्पताल के किस विभाग में कैथ लैब होती है? कैथ लैब किससे संबंधित होती है? बेसिकली ये कार्डियोलॉजी जो डिपार्टमेंट होता है वहाँ पे कैथ लैब होती है, ठीक है, कार्डियोलॉजी में। आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? तो ये जुरासिक युग का एक सर्वपुरातन पक्षी है जो कि सरीसृप और पक्षी वर्ग के बीच की कड़ी माना जाता है। ये आर्कियोप्टेरिक्स पूछा भी गया प्रश्न है, ये पहले काफ़ी पहले पूछा गया है। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो ह्यूगो डी व्रीज, ठीक है, नाम याद रखिएगा, मैचिंग में बहुत पूछता है ये सब, विकास के उत्परिवर्तन का सिद्धांत, ठीक है। डायनासोर्स रहे हैं, कब रहे हैं? तो मीसोजोइक युग में रहे हैं ये, ठीक। वयस्क मानव में कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ छह हड्डियां होती हैं, ठीक है, कितनी? दो सौ छह हड्डियां। सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? कान की होती है, स्टेपीज जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये, ये याद रखिएगा। और सबसे बड़ी हड्डी आप कमेंट करके बताइए कि कौन सी होती है शरीर में। मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगें स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती हैं, तो किस पे? जो ये रेटिना होती है उसमें, ठीक है, वहीं पे आपका चित्र भी बनता है ये, ठीक। नेत्रदान में दाता की आंख से जिस हिस्से का को प्रतिरोपित किया जाता है या ट्रांसप्लांट किया जाता है, तो किससे किया जाता है? तो वही कॉर्निया होती है उसमें, ठीक है। आपको ये जो दिखता है ना, सफ़ेद, काला सफ़ेद वाला जो भाग होता है उसी को कॉर्निया बोलते हैं, ठीक है, उसी को निकाला जाता है, ठीक है, आँखों से। किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आँख पर कहाँ बनता है? तो रेटिना पर ही बनता है, ठीक है। कौन सा लवण मानव की हड्डियों में सर्वाधिक पाया जाता है? तो कैल्शियम फास्फेट होता है, जो कि हड्डियों में पाया जाता है, मानव हड्डियों में, ठीक। बीएमडी, बोन मिनरल डेंसिटी जिसको बोलते हैं, बीएमडी टेस्ट होता है, जैसे कि आपकी जो बोन बोलते हैं ना कमज़ोर हो रही है, ठीक है, वो बोन की डेंसिटी, मिनरल डेंसिटी जांचने के लिए बोलते हैं ना कि हड्डियाँ कमज़ोर हो रही हैं, तो वो बीएमडी टेस्ट होता है उसके लिए। मानव शरीर का तापक्रम ना ही जाड़ों में घटता है और ना ही गर्मियों में। जैसे देखिए मानव क्या होता, मानव क्या है कि उसकी जो तापक्रम है शरीर का वो हमेशा बना रहता है, एक समान बना रहता है, ठीक है, उसमें कोई घटाव बढ़ाव नहीं होता। अगर घट घट रहा है या बढ़ रहा है तो that means वो उसकी तबीयत ठीक नहीं है, बोलते हैं ना टेम्परेचर बढ़ गया तो क्या है, बुखार आ गया, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। शरीर में संक्रमण से हमारी रक्षा कौन करता है? तो W B C, W B C होती हैं, ये हमारे शरीर में रक्षा कवच का काम करती हैं, ठीक। लाल, लाल रक्त, जो रेड डब्ल्यू बी सी हैं, आर, आर बी सी जिसको बोलते हैं, लाल रक्त कणिकाएँ, ये कहाँ बनती हैं? अस्थिमज्जा में बनती हैं। और इनका अगर पूछे विनाश तो प्लीहा में होता है, ठीक है, प्लेसेंट प्लीहा, ठीक है। रक्त होता है क्या है ये? रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है, क्या है? संयोजी ऊतक है ये रक्त, ठीक है। रक्त समूहों की खोज किसने की थी? तो कार्ल लैंडस्टीनर की थी। किसने? कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त समूह की। वर्ग ए बी रक्त वाला जो व्यक्ति होता है किसी ऐसे व्यक्ति का रक्त ले सकता है जिसका रक्त हो तो कोई भी वर्ग, यानी कि जो ए बी वाला होता है, ए बी ब्लड ग्रुप का, वो सर्वग्राही बोलते हैं उसको, ठीक है। और ओ जो होता है, ओ वो क्या है? सर्वदाता होता है, ठीक है। वो बेसिकली ओ निगेटिव बोलते हैं उसको, तो ओ निगेटिव ब्लड ग्रुप सबको चढ़ाया जा सकता है, ठीक है। ओ निगेटिव ग्रुप को जो है वो आर्टिफिशियल ब्लड भी बोलते हैं एक तरीके से। सफ़ेद रक्त कण जो होती है, डब्ल्यू बी सी का मुख्य कार्य बता दिया हमने आपको, रोग प्रतिरोधक क्षमता, ठीक है, ये डब्ल्यू बी सी ही है, ठीक है। ब्लड में अगर डब्ल्यू बी सी की मात्रा बढ़ जाए तो वो भी खतरनाक है, उसको फिर ब्लड कैंसर, ल्यूकेमिया बोलते हैं एक तरीके से, ब्लड कैंसर। प्रतिरक्षा यानी असंक्राम्यता का सर्वाधिक संबंध किससे होता है? लिम्फोसाइट्स, इसी को बोलते हैं, डब्ल्यू, डब्ल्यू बी सी को ही लिम्फोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। स्वस्थ मनुष्य का जो रक्तचाप होता है वो कितना होना चाहिए? तो 120 80, ये ऊपर वाला 120, नीचे वाला एक सौ अस्सी, ठीक है, 120। अभी ये खैर ये पैमाना थोड़ा सा बदल रहा है क्योंकि इतना बहुत मुश्किल से किसी का भी दिखता है, या तो इससे कम होगा या तो इससे ज़्यादा ही होगा, ठीक है। इसको भी शायद बढ़ा के बढ़ाया गया है अभी कुछ। मानव हृदय का प्रथम शल्य प्रत्यारोपण कब किया गया था? तो क्रिश्चियन बर्नार्ड, ये प्रश्न पूछा गया है, ये 2022 या 21 में पूछा गया था सीधे सीधे प्रश्न। रक्त का थक्का जमने में फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में परिवर्तित करने वाले भाग एंजाइम कौन सा है? थ्रोम्बिन, याद रखिएगा, विटामिन के इसमें भी सहायता करता है ये, ठीक है, रक्त का थक्का जमने में, ठीक। र, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो क्या है? सांस फूलने लगती है, ठीक है। और ये जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड अगर कहीं गैस हो, कहीं पे अधिक मात्रा में हो और वहाँ पर आप जाइए, देखिए आपकी सांस फूलने लगेगी, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है कि आपके हीमोग्लोबिन जो है, हीमोग्लोबिन के साथ वो बहुत तेज़ी के साथ वो कर जाती है, मिक्स कर जाती है, तो आपका जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो कम कर देती है वो, ठीक है।
जब ये बढ़ जाएगी रक्त, ठीक है। हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो पोटेशियम याद रखिएगा, हृदय की जो धड़कन को नियंत्रित करता है पोटेशियम। डीएनए अंगुली छापन या नैदानिक नैदानिक शोध केंद्र अवस्थित है, कहाँ पे है ये? तो ये डीएनए और फिंगरप्रिंट वाला जो है ये हैदराबाद में है, ठीक है। मानव रक्त की श्यानता का कारण क्या है? तो प्लाज्मा में जो बिंबाणु होते हैं वो उनका कारण है कि वो श्यानता आपको दिखाई देती है, गाढ़ापन। मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो ऑक्सीजन का परिवहन करता है, जो मैंने अभी बताया आपको कि अगर कार्बन मोनोऑक्साइड अगर जो गैस है वो कार्बन सीओ जो है अगर वो मिल जाती है तो वो फिर ऑक्सीजन की मात्रा को कम कर देती है, इसीलिए सांस फूलने लग, फूल फूलने लगती है, हाँफने लगता है व्यक्ति, ठीक है, क्योंकि अधिक से अधिक चाहता है कि बॉडी चाहती है कि अधिक से अधिक ऑक्सीजन लें, उसी में उसको फिर जल्दी जल्दी सांस लेना पड़ता है। पोटेशियम अल्पता से क्या है? तो निम्न रक्तचाप, यानी कि अगर आपके शरीर में जो पोटेशियम की मात्रा है अगर कम है तो ब्लड लो ब्लड होगा आपको, blood pressure, low blood pressure बोलते हैं उसको। यूरिया रक्त से कैसे पृथक होता है? तो गुर्दों द्वारा, किडनी, ठीक है। मानव वृक्क अश्मरी जो किडनी स्टोन्स में कौन सा प्रमुख जो रासायनिक यौगिक होता है? कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है। हल्दी का पौधा जो है उस किस भाग से प्राप्त होता है, मतलब वो तो वो तना होता है बेसिकली हल्दी का पौधा। ईस्ट और मशरूम देखा होगा आपने, ये क्या है बेसिकली? तो ये फफूंद है ये, ठीक है। मशरूम बहुत खाते हो ना तो वो फफूंद है वो, ठीक है। नाखून काटते समय दर्द नहीं होता क्योंकि नाखून मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने होते हैं जिनमें रक्त संचरण नहीं होता है। काटिए आप उनको, बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा, ठीक है। लेकिन बोलते हैं ना कि जीवित नाखून कट गया, तो जीवित नाखून जैसे ही आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे वो आपको मतलब दर्द करेगा फिर, ठीक है, कई बार कट जाता है। एक बीज के अंकुरण के लिए तीन परिस्थितियाँ सर्वाधिक महत्वपूर्ण हैं, तो क्या क्या चाहिए उसमें भाई? अब पानी चाहिए बीज अंकुरण के लिए, उचित तापमान हो, ठीक है, और ऑक्सीजन, ये तीन चीज़ आपको होनी होनी चाहिए तभी वो बीज अंकुरित हो पाएगा। लाइकेन मिश्रित जीव हैं किसके? कवक और शैवाल के। लाइकेन जो है वो वायु प्रदूषण का बहुत बेहतरीन वो है, क्या बोलते हैं, सूचक, ठीक है, इंडिकेटर है लाइकेन, ठीक है। उसमें भी सल्फर डाइऑक्साइड जो एस ओ टू होती है उसके लिए, ठीक। शीत भंडारण में फलों और साग सब्जियों का जो अपघटन होता है क्या होता है? तो धीमा हो जाता है, ठीक है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद कौन सा है? तो क्रेब्स चक्र। एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला कौन सा चक्र है बॉडी में? क्रेब्स चक्र, ठीक है, याद रखिएगा, पूछा गया है। यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है कहाँ, किस रूप में? तो ग्लाइकोजन के रूप में लीवर और मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है, ठीक है, ग्लाइकोजन के रूप में। मानव के श्वेत रक्तकण जो डब्ल्यू बी सी हैं उनका व्यास कितना होता है? तो वो होते हैं point zero zero seven M M, ठीक, याद रखिएगा, point zero zero seven M M. सूक्ष्मजीवी जो बीटी कॉटन के उत्पादन में संबंधित है तो कौन सा है वो? तो एक बैक्टीरिया है वो, ठीक है, बैसिलस करके है बैक्टीरिया, नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, कमेंट कीजिएगा आप लोग अगर पता है तो।
स्टार्च के जल अपघटन जो हाइड्रोलिसिस है उससे ग्लूकोज बनाने वाला कौन सा एंजाइम है? तो एमाइलेज, एमाइलेज होता है जो कि बनाता है ये। परितृप्त और प्यास के केंद्र मानव मस्तिष्क के किस भाग से अवस्थित हैं? यानी कि जो प्यास और ये सब लगती है ना, आपको लगेगा कि प्यास लग रही है, तो वो कहाँ पे? हाइपोथैलेमस में, ठीक है, दिमाग का ये पिछला वाला जो हिस्सा है, ठीक है, इसको, इसमें जो है ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक, ये याद रखिएगा। तो इतने सारे फैक्ट्स, इतनी सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया, तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा, आप टेलीग्राम चैनल से ले लीजिएगा वहाँ से, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।